साथियों नमस्कार, इस वीडियो में बात करेंगे बहाली से संबंधित, MERIT LIST से संबंधित। तो वीडियो होने वाली है खास। आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें और साथ ही वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। दोस्तों हमली रिक्वेस्ट है और समझने की कोशिश कीजिएगा। शिक्षक बहाली से संबंधित इस वीडियो में बात बात होगी, उसमें बहाली किस प्रकार होती है यह प्रमुख सवाल अभ्यर्थियों का भी होता है। तो आते हैं, जानने की कोशिश करते हैं, पूरे रोड मैप को समझने की कोशिश करते हैं कि बहाली कैसे होती है, किस प्रकार MERIT LIST बनता है। प्रारंभिक की बात करें तो एक से पाँच और सिक्स से एट, माध्यमिक की बात करें तो नौ से दस और उच्च माध्यमिक की बात करें तो ग्यारह से बारह, यानी माध्यमिक उच्च माध्यमिक सभी वर्ग के अभ्यर्थी जो अप्लाई करने वाले हैं सेवन्थ फेज में, उनका मेधा सूची किस प्रकार बनता है, MERIT LIST किस प्रकार तैयार होती है, इस वीडियो में इसी मसले पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ नियमावली दो हज़ार बाईस इक्कीस का जो अनुपालन हो रहा है, बीस इक्कीस का, उसी के अनुसार बहाली होगी। इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे और समझने के प्रयास करेंगे। फिर से हमारी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा और एक एक टू the छोटी छोटी पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद जो भी सवाल हो कमेंट बॉक्स के जरिए आप हमें पूछ सकते हैं। साथ ही अपना सपोर्ट बनाए रखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर दें। सीधे रुख करते हैं वीडियो की तरफ। आपकी स्क्रीन पर मूल कोटि के प्रारंभिक शिक्षक यानी एक से पाँच के शिक्षक कैसे बनेंगे अभी चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मूल कोटि यानी पंचायत प्रारंभिक शिक्षक यहाँ पे दिया हुआ है कि नियुक्ति हेतु मेधा सूची, यानी सबसे यानी एक से पाँच में जो टीचर अप्लाई करना चाहते हैं, एक से पाँच वर्ग के लिए अभ्यर्थी जो शिक्षक बनना चाहते हैं, उनका जो मैट्रिक है उनको सबसे पहले मैट्रिक होना चाहिए। मैट्रिक परीक्षा में प्राप्तांक प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत का योग, इंटरमीडिएट में परीक्षा में प्राप्तांक का प्रतिशत का योग और प्रशिक्षण परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत। तो यहाँ पे मैट्रिक, इंटर और जो भी आपकी है डीएलएड, बीएड, जो दोनों अभी बीएड को भी प्रारंभिक में आवेदन करने का मौका दिया गया इस बार बिहार में, तो इन तीनों का प्रतिशत निकाला जाएगा। अब बात होती है सिक्स्थ फेज तक मैट्रिक आप कहीं से किए हों, बंगाल से, उड़ीसा से, उत्तर प्रदेश से, कहीं से भी किए हों चलता था, यानी बाहर के लोग भी सिक्स्थ फेज में टीचर बने। लेकिन सातवें फेज में कहा जा रहा है कि डोमिसाइल नीति लागू होगी, अर्थात जो बिहार राज्य का मूल निवासी होंगे उन्हीं को आवेदन करने दिया जाएगा। ये मूल निवासी वाला जो बात है वो जरूरी हो जाता है सेवन्थ फेज में। लेकिन यहाँ मैट्रिक प्लस इंटर प्लस प्रशिक्षण यानी बीएड या डीएड जो भी हैं आप, उनमें जितना भी प्रतिशत है, जैसे मैट्रिक में आप पाँच सौ का नंबर है, पाँच सौ में आप जितना ऑब्टेंड किए हैं, मान लीजिए पाँच सौ में हम तीन सौ ऑब्टेंड किए हैं, तो आपका प्रतिशत हो जाता है साठ प्रतिशत मैट्रिक में। इस तरह आप मैट्रिक इंटर का निकाल लीजिएगा।
कि आप कितना लाएं, इंटर का भी निकाल लीजिएगा। फॉर एग्जांपल मैट्रिक में मान लीजिए हमने साठ प्रतिशत लाया है, इंटरमीडिएट में सेवेंटी परसेंट है ना, और आपका प्रशिक्षण इसमें आपका साठ परसेंट है, है ना। तो आप टोटल को बीएड में या आपका अस्सी परसेंट मान लिए, तो आपको जितना प्रतिशत हो गया, मान लीजिए दो सौ दस प्रतिशत हो गया, उसके तीन सौ भाग कर दीजिए, तो आपका अंतिम मेधा सूची तैयार होगा सत्तर प्रतिशत। ठीक है, आप इस तरह से आपका अंतिम मेधा सूची नियमावली दो हज़ार बीस के अनुसार तैयार होगा। उसी तरह आप आगे देखिएगा तो ये थी आपका वर्ग एक से पाँच के लिए। अब आगे देखिए क्या कहा जा रहा है, उपयुक्त तीनों को जोड़कर तीन से भाग देने प्राप्त प्रतिशत प्राप्त अंक अभ्यर्थी का मेधा सूची अंक होगा, यानी MERIT LIST होगा। साथ ही भूतपूर्व सैनिकों को, विधवा को मेधा अंक में दस अंकों का अतिरिक्त वेट वेटेज दिया जाएगा। तो यहाँ वेटेज में मिलेगी। उसके बाद हम बात करते हैं वर्ग छः से आठ के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इसमें मैट्रिक इंटर का जुड़ा हुआ था, पहले मैट्रिक इंटर ये सब जुड़ा हुआ था, लेकिन अब नियमावली दो हज़ार बीस में मूलभूत परिवर्तन किया गया है। क्या किया गया है कि मैट्रिक इंटर का आपका प्राप्तांक नहीं जोड़ा जाएगा, प्रतिशत प्राप्तांक, सिर्फ स्नातक कोटि शिक्षक, यहाँ देख लीजिए स्नातक कोटि के पंचायत प्रारंभिक शिक्षक के नियुक्ति हेतु मेधा सूची, यानी हम बात कर रहे हैं छः से आठ वाले टीचर अभ्यर्थी के लिए, जो छः से आठ के टीचर बनेंगे वर्ग के, उस उनका मेधा सूची कैसे तैयार होगा। तो स्नातक स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक का प्रतिशत योग और प्रशिक्षण परीक्षा में प्राप्तांक का प्रतिशत, यानी अगर आप आपका यहाँ पे ये ऐसा नहीं कि ऑनर्स पेपर का ही प्रतिशत निकलेगा, सब्सिडरी पेपर सहित आपने सभी को जोड़िए और उसको डिवाइड कीजिए जितने पेपर का है आपका। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपका इसमें सेवेंटी परसेंट आया, आपका स्नातक स्तर पर पठित सभी विषय सब्सिडरी पेपर और मेन पेपर को लेकर आप जब डिवाइड किए, जैसे एकेडमिक मार्क्स का परसेंटेज निकला, अभी भी बताए थे सेवेंटी परसेंट परसेंटेज आया, और इसमें आपका आ गया एट्टी परसेंट, जो आप बीएड या डीएड किए हैं उसमें एट्टी परसेंट, दोनों को जोड़ दिए तो डेढ़ सौ होता है, डेढ़ सौ में दो से भागा कर दीजिए तो आपका सेवेंटी फाइव परसेंट आता है, यानी आवृत्ति का अंतिम मेधा सूची सेवेंटी फाइव परसेंट पे बनेगा। साथ ही ये इसमें वही नियम लागू हुआ, बीए प्लस बीएड भागा दो, ठीक है, बीए प्लस बीएड भागा दो, हमने इसकी कई बार चर्चा भी की है। इसी तर्ज पे आपका MERIT LIST बनने जा बनने जा रही है सेवन्थ फेज में, जो नियमावली दो हज़ार बीस के अनुसार होगी, B A B A B A plus B Ed भागा दो। अब यहाँ पे अगर डिटेल्स में पढ़े तो उपयुक्त दोनों को जोड़ कर दो से भाग देने पर प्राप्त प्रतिशत अंक अभ्यर्थी का मेधा सूची अंक होगा।
और वेटेज की बात करें तो भूतपूर्व सैनिकों की विधवा को मेधा अंक में दस अंकों का अतिरिक्त वेट दिया जाएगा। मेधा अंक समान होने पर जिनकी जन्म तिथि पहले होगी उन्हें मेधा सूची में ऊपर रखा जाएगा। समान अंक एवं समान जन्म तिथि होने पर अंग्रेजी के शब्दकोश के अनुसार जिस अभ्यर्थी का नाम पहले होगा उसका मेधा सूची में ऊपर स्थान निर्धारित किया जाएगा। इसमें भी समानता होने पर लॉटरी के माध्यम से अभ्यर्थी गण का स्थान मेधा सूची में निर्धारित किया जाएगा। तो ये आपका था सिक्स टू एट वालों के लिए कि कैसे बहाली होगी, कैसे MERIT LIST तैयार होगा। आपने देखा B A plus B Ed भागा टू। अब बात करते हैं कक्षा नौ से दस यानी उच्च माध्यमिक हायर सेकेंडरी के लिए माध्यमिक शिक्षक अर्थात एस टी टी अभ्यर्थी के लिए। अभी नियमावली दो हज़ार बीस ही लागू है इसमें भी, ठीक है। तो स्नातक कोटि के पंचायत प्रारंभिक शिक्षक की नियुक्ति हेतु मेधा सूची, इसमें क्या कहा गया है पहले नंबर पे देख लीजिए। स्नातक स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक का प्रतिशत योग, प्रशिक्षण परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत। तो इसमें भी वही, फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि मेरा सिक्सटी परसेंटेज में, ठीक है, स्नातक स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक ऑनर्स और सब्सिडी पे, पेपर सहित जब भाग दिए तो मेरा सेवन सिक्सटी परसेंट आया और इसमें मेरा आ, आ, आया सेवेंटी फोर परसेंट। तो सिक्सटी और सेवेंटी फोर आपका कितना होगा वन थर्टी फोर। इसको दो से भाग कर दे दिए, दो छः के बारह, दो सत्ते चौदह, सिक्सटी सेवन परसेंट मेरा अंतिम मेधा सूची बनता है। अब वेटेज की बात करें तो वेटेज में अब हटा दिया गया कि पहले मान लीजिए एस टी टी दो हज़ार उन्नीस वाला जो था कि एस टी टी दो एस टी टी पास में जो जितना मार्क्स अच्छा लाया है उसको वेटेज मिलती थी, लेकिन अब वेटेज यहाँ पे सिर्फ भूतपूर्व सैनिकों और अतिथि शिक्षक को मिलेगी, बाकी किसी को मिलने वाला नहीं है। भूतपूर्व सैनिक और विधवा वाला जो है उनको वेटेज मिलने जा रहा है। यहाँ पे भी वही कहा गया है कि उपयुक्त दोनों को जोड़कर दो से भाग देने पर प्रतिशत अंक का मेधा सूची अंक होगा वही होगा। भूतपूर्व सैनिक की विधवा को मेधा अंक में दस अंकों का अतिरिक्त वेटेज दिया जाएगा, मेधा अंक समान होने पर वही बात कहा गया इसमें भी। और तो भूतपूर्व सैनिकों को भूतपूर्व सैनिकों को विधवा को मिलेगा पाँच अंक का वेटेज और अतिथि शिक्षक को मिलेगा, बाकी किसी को नहीं मिलेगा। साथ ही एस टी टी में जो अंक प्रतिशत लागू था कि एस टी टी में अंक प्रतिशत जिनके जितने अधिक थे उनमें वेटेज का प्रावधान था, उससे नियमावली दो हज़ार बीस में उससे वेटेज वाला एस टी टी वेटेज वाला नियम अभी हटा दिया गया है। फिलहाल सिर्फ लागू है बी ए प्लस बी एड भाग टू, इसी के आधार पर मेधा अंतिम मेधा सूची तैयार होगी। अब उच्च माध्यमिक की बात करिए, ये तो नौ से दस वाले के लिए हो गया, माध्य माध्यमिक वाले के लिए सिक्स टू नौ नौ दस के लिए ये हुआ आपका माध्यमिक वालों के, उच्च माध्यमिक वालों के लिए नौ और दस के लिए, कक्षा नौ और दस के लिए अभी बात कर रहे हैं। अब बात करते हैं उच्च माध्यमिक की जो हायर सेकेंडरी यानी टेन प्लस टू की बात करते हैं तो इसमें जो पीजी किए हुए हैं यानी एमए किए हुए हैं वे पीजीटी टीचर बनने के लिए यानी पोस्ट ग्रेजुएट ग्रेजुएट टीचर बनने के लिए आपको पीजी स्तर पर पठित यानी एमए पे पठित जो भी विषय पढ़े हैं उसमें प्राप्तांक अंक कितना है, प्रतिशत कितना है, वो निकालना होगा। और यहाँ पे देख लीजिए क्या बोला जाएगा, स्नातकोत्तर यानी एमए यानी पीजी सब एक ही शब्द है, स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक का प्रतिशत। और बीएड या बीएड या बीएड बीएससी एड स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक का प्रतिशत, ये ये भी हो वही हो गया। मान लीजिए इसमें अस्सी प्रतिशत लाए हैं और इसमें आप लाएँ सेवेंटी परसेंट, तो आपका टोटल हो गया वन फिफ्टी परसेंट, भागा टू कर दीजिए तो सेवेंटी फाइव परसेंट आपका अंतिम मेधा सूची तैयार होता है। ठीक है, आप अपना जोड़िए और अपना जो मेधा सूची का अंक बनता है मैट्रिक का, सॉरी माध्यमिक का, उच्च माध्यमिक का, प्रारंभिक का जितना बनता है, और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, जो भी सवाल होगा जरूर पूछिए। यहाँ भी जिन विषयों में नियुक्ति हो तो बीएड होना आवश्यक नहीं है, उनके संदर्भ में स्नातक स्तर स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक का प्रतिशत ही मेधा अंक होगा। ये कंप्यूटर साइंस वालों की बात हो रही है और बाकी सब वही बोला गया है कि साथ ही भूतपूर्व सैनिकों को विधवा को मेधा दस अंकों का अतिरिक्त वेटेज दिया होगा। इस प्रकार उच्च माध्यमिक विद्यालय में अतिथि शिक्षक के रूप में न्यूनतम एक वर्ष की अवधि तक कार्य करने वाले अभ्यर्थी गण को मेधा अंक में पाँच अंकों का अतिरिक्त वेटेज दिया जाएगा। और कंप्यूटर शिक्षक के लिए जो नियम शर्तें लागू थी कि बीटेक डिग्री अनिवार्य किया जाएगा, एमटेक एमएससी हो इत्यादि, तो ये आपको था। ये अभी जो आपने पढ़ा ये टेन प्लस टू शिक्षकों के लिए था, B A plus B Ed by two, और बाकी वेटेज की बात हमने बता दिया है। उसके बाद ये आपने पढ़ा नौ दस वालों के लिए, जिसमें स्नातक स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक का प्रतिशत योग और प्रशिक्षण परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत जो बनेगा MERIT LIST इसके अनुसार जो बोला जा रहा है, मैंने एग्जाम्पल में भी दिखाया, ये होगा नौ दस वालों के लिए। उसके बाद सिक्स टू एट वालों के लिए स्नातक स्तर पर पठित सभी विषयों का प्राप्तांक का प्रतिशत का योग और प्रशिक्षण प्राप्त में प्राप्तांक का प्रतिशत का योग करके दो से भाग दीजिए, जो प्रतिशत बनेगा अंतिम मेधा सूची MERIT LIST होगी। अब उसके बाद प्रारंभिक का यहाँ पे आप वन टू फाइव का मैट्रिक परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत योग और इंटरमीडिएट में परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत योग और प्रशिक्षण परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांक का प्रतिशत जो करके तीन से भाग दीजिएगा तो वही आपका अंतिम मेधा सूची होगी। तो इस प्रकार हमने देखा प्रारंभिक का सिक्स टू एट वालों का, उच्च माध्यमिक का, टेन प्लस टू वालों का, कंप्यूटर साइंस वालों को, तमाम अभ्यर्थियों की MERIT LIST किस प्रकार बनेगी। नियमावली दो हज़ार बाईस की तरह डोमिसाइल नीति लागू होगी, सेंट्रलाइज्ड विधि से होने वाला है, ऑनलाइन प्रक्रिया से सेवन्थ फेज की प्रक्रिया चलने वाली है। तो ये तमाम बातें हमने उम्मीद कर रहे हैं कि आपको क्लियर किया होगा, स्पष्ट किया होगा, कन्फ्यूजन को दूर किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे होंगे और अपना सवाल, अपना MERIT LIST कितना बन रहा है वो ज़रूर कमेंट करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें अपने शिक्षार्थी दोस्तों में। धन्यवाद।